हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Doubtnut की इस क्लास में। तो बच्चों, मेरा नाम है उज्ज्वला और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं the Mughal empire और Mughal Empire का आज है लेक्चर नंबर वन। तो जो लोग मुझे नहीं जानते हैं, मैं उन सबको बता देती हूँ कि मेरा नाम है उज्ज्वला और बच्चों मैं आप लोगों को Social Science पढ़ाती हूँ, ठीक है। तो आज हम लोगों की जो है पहली क्लास है, एक तरह से हम लोग आज जो है Mughal Empire का चैप्टर बच्चों पढ़ने वाले हैं। और मैं आपको बता दूं कि ये जो चैप्टर है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग चैप्टर है, हमारे हिस्ट्री का चैप्टर है एंड I think सारे ही बच्चों को हिस्ट्री जो है बहुत ज़्यादा पसंद आती है। चलिए बच्चों, तो यहाँ पर आप लोगों को एक इमेज ज़रूर दिख रही है, थोड़ा सा आइडिया लग रहा है कि हमारा Mughal Empire जो था वो असलियत में था क्या, हल्का सा आइडिया तो लग रहा है, लेकिन इसकी जो पूरी बात है हम लोग आज की क्लास में शुरू करने वाले हैं। तो चलिए अभी ना और टाइम जो है अपना वेस्ट नहीं करते हैं, आगे चलते हैं और देख लेते हैं बच्चों। यहाँ पर देखिए, तो चैप्टर प्रोग्रेस की बच्चों जब हम लोग बात करते हैं, यानी कि वो सारी मेजर थीम्स जो हमको इस चैप्टर के अंदर पढ़नी है, फटाफट से देख लेते हैं। एक्चुअली बहुत सारी थीम्स हैं जो कवर करनी है, जल्दी से देख लेते हैं कौन-कौन सी हैं। देखो, who were the Mughals, सबसे पहले हम बात करेंगे कि असली में ये मुगल्स जो हैं ये थे कौन। उसके बाद बच्चों मुगल मिलिट्री कैंपेन्स की बात करने वाले हैं, तो किस तरीके से हमारे मुगल्स जो हैं वो अपने आर्मी के बलबूते पर, अपने मिलिट्री के दम पर क्या-क्या किया करते थे। फिर बच्चों हम लोग Mughal Traditions of Succession की बात करने वाले हैं, सक्सेशन क्या होता है, ये सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगी। साथ ही में Mughal relations with other rulers, उसके ही बाद मनसबदार्स, जागीरदार्स और बच्चों जब्त और ज़मींदार्स की बात करेंगे। साथ ही में a closer look at Akbar's policies and the Mughal Empire in the seventeenth century and after. तो ये सारे वो थीम्स हैं बच्चों जो हमको इस चैप्टर के अंदर कवर करने हैं। चलिए आगे चलते हैं। यहाँ पर आज की क्लास में हम लोग इंट्रोडक्शन की बात करने वाले हैं। तो इंट्रोडक्शन हमारे इस चैप्टर का जो है उसको हम देखने वाले हैं, ज़्यादा आगे नहीं जाने वाले हैं। तो ध्यान से आप लोग मेरी बात सुनेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है बच्चों। चलिए यहाँ पर देखते हैं। देखो तो बच्चों यहाँ पर आपको दिख रहा है कि एक समय ऐसा भी था कि जो हमारा भारत देश था, भारत देश के अंदर सिर्फ अभी जो टेरिटरी है ना उतनी ही टेरिटरी नहीं जुड़ी थी। मतलब इंडियन, अ, जो एरिया अभी आज हम लोग ऑक्यूपाई करते हैं, जितना हमारा भारत का एरिया है उस एरिया से ज़्यादा एरिया हुआ करता था एक टाइम पर। और एक ऐसा भी टाइम था बच्चों जब ऐसे नहीं होता था कि प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट ये सारे लोग होते थे, तो राजा महाराजा लोग जो हैं वो शासन किया करते थे, वो राज किया करते थे। और बच्चों हमारे जो मुगल्स हैं वो एक ऐसी डायनेस्टी है जिसने हमारे भारत के ऊपर राज किया था एक समय के दौरान। और ये भारत सिर्फ वो भारत नहीं था जो आज के समय पर है, इस भारत के अंदर और भी जगहें जो है जुड़ी हुई थी। ठीक है, इतनी बात आप लोगों को समझ में आई है। चलिए देखिए, तो यहाँ पर बात करते हैं। The Mughals created an empire and accomplished what had seemed possible for only short periods of time. तो यहाँ लिखा है बच्चों कि मुगल्स जो हैं, जब मुगल रूलर्स जो हैं, जो राजा महाराजा हैं हमारे मुगल्स, है ना, उन्होंने एक ऐसा एम्पायर बना लिया, एक ऐसा अपना राज एस्टैब्लिश कर लिया जो पहले कुछ ही समय के लिए पॉसिबल, ऐसा सोचा जाता था कि कुछ ही समय के लिए पॉसिबल है। अब ऐसा आप बोल रहे होगे कि मैम ऐसा क्यों बोल रहे हो आप, ठीक है बच्चों, तो देखिए हम एक्चुअली देखते हैं कि, अ, जितने भी अलग-अलग राजा महाराजा लोग पहले भारत में आए हैं राज करने के लिए, तो इंडियन सब कॉन्टिनेंट जो है ना, देखो मैं आपको बता रही हूँ, यहाँ पे हम बात कर रहे हैं इंडियन सब कॉन्टिनेंट की। तो जब हम इंडियन सब कॉन्टिनेंट की बात करते हैं तो इस इंडियन सब कॉन्टिनेंट में कुछ पाकिस्तान के हिस्से और ऊपर ऊपरी हिस्से जो हैं वो जुड़े हुए थे बच्चों। तो इस इंडियन सब कॉन्टिनेंट पे हमने ऐसा देखा है कि इतनी बड़ी टेरिटरी थी, इतना बड़ा देश हुआ करता था, और यहाँ पर जो लोग हैं बहुत ही डाइवर्स पॉपुलेशन यहाँ पर रहती थी। अभी जब मैं बोलती हूँ कि डाइवर्स पॉपुलेशन रहती थी, तो डाइवर्स पॉपुलेशन का क्या मतलब है? देखो बच्चों, डाइवर्स पॉपुलेशन का सिंपल सा मतलब है कि लोग जो हैं उनकी अलग-अलग संस्कृति थी, अलग-अलग सभ्यता थी, अलग-अलग धर्म में मानते थे, तो एक बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी थी, एक दूसरे से बिल्कुल अलग लोग हुआ करते थे। अभी जो अलग-अलग लोग हैं बच्चों, ये इस इंडियन सब कॉन्टिनेंट में रहते थे और इस इंडियन सब कॉन्टिनेंट में इन अलग-अलग लोगों के होने की वजह से यहाँ पर किसी भी राजा महाराजा का राज करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता था। तो बच्चों हम देखते हैं कि मुगल्स ने बहुत लंबे समय तक इस इंडियन सब कॉन्टिनेंट पे राज करा है, तो ये आप, अपने आप में ही एक अचीवमेंट है। उनकी बहुत बड़ाई करनी पड़ेगी इस चीज़ पे कि भाई उन्होंने एक इतनी मुश्किल जगह जो है राज करने के लिए वहां पे इतने टाइम तक राज करा है, तो बहुत बढ़िया बात है ये तो। ठीक है बच्चों, साथ ही में देखिए, From the latter half of the 16th century, they expanded their kingdom from Agra and Delhi until in the 17th century they controlled nearly all of the subcontinent. Latter half of 16th century. अब बच्चों, आप लोगों को मैं ऐसा मान रही हूं कि आप लोगों को 16th century, 17th century ये सारी चीजें पता होती हैं, नहीं पता होती हैं तो मैं बता देती हूँ। तो बच्चों जब हम 16th century की बात करते हैं तो हम लेते हैं 1500 से लेके 1600 तक का जो टाइम पीरियड है उस टाइम पीरियड की बात करते हैं। जब हम लोग सेवनटीन्थ सेंचुरी की बात करते हैं तो हम 1600 से लेके 1700 का जो टाइम पीरियड है इस टाइम पीरियड की बात करते हैं। तो यानी कि अगर अभी हम बोले कि हम जो है ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी की बात कर रहे हैं तो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी क्या हो जाएगी, 2000 से लेके 2100 तक का जो टाइम पीरियड है। ठीक है बच्चों, चलिए तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं लैटर हाफ की, यानी कि जो बाद का हिस्सा है हमारे सिक्सटीन्थ सेंचुरी का, तो फिफ्टीन एटीज़, फिफ्टीन नाइन्टीज़ इस टाइम पीरियड की बात कर रहे हैं कि इस टाइम पीरियड के अंदर हमारे मुगल्स ने अपना जो किंगडम है, अपना जो राज्य है, उसको एक्सपैंड कर लिया। तो बच्चों आगरा, आगरा से वो दिल्ली की तरफ भी आ गए, दिल्ली की तरफ एक्सपैंड हो गया। एंड सेवनटीन्थ सेंचुरी तक they control nearly all of the subcontinent, पूरे सब कॉन्टिनेंट में अपना राज्य जो है उन्होंने इस्टेब्लिश कर लिया। तो आप देख रहे हो कि इतने ही टाइम पीरियड के अंदर उन्होंने किस तरीके से एक्सपेंशन करी है, कितने बड़े एरिया पर वो लोग राज करने लग जाते हैं। ठीक है बच्चों, तो ये बात हमको समझ में आ गई है। और बच्चों एक तरह से हमारे जो मुगल्स हैं वो एक पॉलिटिकल, पॉलिटिकल लेगेसी छोड़कर गए हैं। पॉलिटिकल लेगेसी छोड़कर जाने का मतलब है कि बच्चों जिस तरीके से मुगल्स राज करते थे, जिस तरीके से उन्होंने पॉलिसीज बनाई थी और जो भी ये चीज़ें करी थी, उन पॉलिसीज का, उन चीज़ों का इम्पैक्ट बहुत बाद तक रहा है। तो बाद में भी जो रूलर्स आकर इंडिया पे राज करते थे, उन रूलर्स ने भी इन पॉलिसीज को अपनाया है। तो एक तरह से पॉलिटिकल लेगेसी छोड़कर गए हैं वो, कि उनकी कुछ ऐसी चीज़ें थी जो लोग भूल नहीं पाए हैं, बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें। ठीक है बच्चों, तो एक पॉलिटिकल लेगेसी छोड़कर गए हैं। एंड, uh, एक तरह से हम देख रहे हैं कि आज हमारे प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो इंडिपेंडेंस डे पर नेशंस को एड्रेस, मतलब हमारा नेशन जो है इंडिया को एड्रेस करते हैं, तो सारे लोगों को, अ, जो है वो स्पीच देते हैं, भाषण देते हैं, है ना बच्चों। तो ये कहाँ से देते हैं वो भाषण, पता है आप लोगों को? बताओ मुझे कमेंट्स में, जल्दी से बताओ। देखो अगर आप लोगों ने नहीं बताया तो मैं बता दूंगी, जल्दी से बताइए बच्चों। तो यहाँ पर हमें पता चलता है कि हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो एक ऐसी जगह है बच्चों, कौन सी जगह है? हमारा रेड फोर्ट। रेड फोर्ट से वो जो है ना बच्चों, रेड फोर्ट से पूरे के पूरे देश को एड्रेस करते हैं। और रेड फोर्ट के बारे में एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बताऊं, रेड फोर्ट जो है ना हमारे मुगल एम्परर्स का रेजिडेंस हुआ करता था। तो हमारे मुगल एम्परर्स जो हैं वो इस लाल किले में रहा करते थे।
तो वाओ, कितनी अमेजिंग लाइफ थी इन लोगों की, है ना। ऐसा हमको लगता है कि कितनी अमेजिंग लाइफ रही होगी हमारे मुगल रूलर्स की, कि वो लोग रेड फोर्ट में रहते थे। वाओ मैम, हमको भी रहना है, है ना। चलिए, तो यहाँ पे हमको बात समझ में आ गई है, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पर हमने क्या देखा है कि एक तरह से हमारे जो मुगल रूलर्स हैं उनको ऐसा वैसा रूलर मत समझना, वो बहुत समय तक उन्होंने जो है भारत राज्य पर, इंडियन सब कॉन्टिनेंट पर राज किया है और इनका ये जो राज है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहा है। इसने एक पॉलिटिकल लेगेसी भी छोड़ी है जो बाद में आने वाले लोग इग्नोर नहीं कर पाए, मतलब वो भी इस चीज़ को अप्रिशिएट करते हैं कि हमारे मुगल्स ने एक पॉलिटिकल लेगेसी जो है वो छोड़ कर गए हैं, ठीक है बच्चों। साथ ही में हमने देखा कि किस तरीके से इन्होंने जो एडमिनिस्ट्रेशन और पॉलिटिक्स बनाई वो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट रही है और साथ ही में इन्होंने अपना किंगडम एक्सपैंड कर लिया था आगरा से दिल्ली तक, और बाद में हम देखते हैं कि सेवनटीन्थ सेंचुरी तक तो पूरा सब कॉन्टिनेंट, एक तरह से पूरा ही सब कॉन्टिनेंट ये लोग कंट्रोल किया करते थे, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, यहाँ पर आगे चलें या फिर मैं आपको ना थोड़ा सा एक चीज़ बताऊंगी किस तरीके से हमारे MUGHAL EMPIRE के अंदर, अच्छा तो यहाँ पर who were the Mughals की बात हो रही है, लेकिन मैं आपको बताती हूँ कि हमारे MUGHAL EMPIRE के अंदर कौन-कौन से राजा महाराजा थे। तो हर किसी को इंटरेस्ट है ये बात जानने के लिए कि कौन-कौन से राजा महाराजा भाई हमारे मुगल्स के अंदर हुआ करते थे, कौन है ये मुगल, है ना। तो यहाँ पर भी वही लिखा है बच्चों, who were the Mughals, असल में ये मुगल है कौन, तो मैं आपको बताती हूँ। देखिए बच्चों, आपने देखी होगी वो एड, बाबर का बेटा हुमायूं, हुमायूं का अकबर। तो ये बाबर, हुमायूं, अकबर कौन है? ये बच्चों हमारे मुगल ही हैं, ये मुगल रूलर्स हैं, ठीक है। तो सबसे पहले रूलर थे बाबर, उसके बाद हुमायूं, उसके बाद अकबर। पर उस एड में तो सिर्फ अकबर की बात करी है, आगे कौन है, है ना। तो आगे आते हैं जहांगीर, जहांगीर के बाद आते हैं बच्चों हमारे शाहजहां। शाहजहां जिन्होंने क्या बनाया है, जल्दी से मुझे बच्चे लोग क्या करेंगे, कमेंट्स के अंदर बताएंगे कि शाहजहां ने कौन सा वो इम्पोर्टेंट मॉन्यूमेंट है जिसको कंस्ट्रक्ट करा था, ठीक है बच्चों, शाहजहां। फिर आते हैं औरंगजेब, ठीक है बच्चों। तो ये हमारे कुछ मुगल रूलर्स हैं जिनका नाम आप लोगों ने डेफिनेटली सुना होगा, भाई ये किसी सेलिब्रिटी से कम नहीं है, बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, ठीक है बच्चों। चलिए अभी जो है हमने इन रूलर्स की नाम की बात तो कर ली है, लेकिन असल में ये मुगल रूलर्स थे कौन, तो ज़रा एक बारी देख लेते हैं। देखिए बच्चों, यहाँ पे देखो, The Mughal rulers were the descendants of two great lineages of rulers. तो बच्चों, जब हम एक तरह से लीनेज की बात करते हैं, यानी कि एक तरह से जब हम बोल रहे हैं कि एक ब्लड लाइन है, वो लीनेज चलती हुई आ रही है, ठीक है, कि आप इस पर्टिकुलर फैमिली को बिलोंग करते हैं। तो बच्चों, हमारे मुगल्स एक नहीं, एक्चुअली दो बहुत ही इंपॉर्टेंट फैमिलीज को बिलोंग करते थे। देखो किस तरीके से बोल रहे हैं हम कि दो इंपॉर्टेंट फैमिलीज को बिलोंग करते थे, क्योंकि बच्चों हमारे मुगल्स का ना क्या था, हाँ, उनके जो मम्मी की साइड थी, एक उनकी थी मम्मी की साइड, एक उनकी थी पापा की साइड। तो एक जो है हमारे होता है ना नाना नानी वाली साइड, एक है दादा दादी वाली साइड, ठीक है बच्चों। उसी तरीके से हमारे मुगल्स की भी दो साइड्स थी, एक मम्मी की साइड है, एक पापा की साइड है। अभी जो मम्मी की साइड है तो यहाँ पर हमारे मुगल्स थे डिसेंडेंट्स ऑफ चंगेज खान, ठीक है बच्चों। चंगेज खान जो कि 1227 में मर गए थे। ये एक मंगोल रूलर थे who had ruled over parts of China and Central Asia. अच्छा बच्चों देखो, यहाँ पे बात हो रही है कि हमारे जो चंगेज खान थे ये एक मंगोल रूलर थे, ठीक है। तो मंगोल मुगल नाम एक ही चीज है, डिराइव हुआ है वो, तो उसमें कंफ्यूज नहीं होना है। अगर हम मंगोल बोल रहे हैं, मुगल बोल रहे हैं, तो वो एक ही बात है, ठीक है बच्चों। वहीं से ही नाम डिराइव होता है मुगल, ठीक है बच्चों। अब देखो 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 ध्यान से सुनो, हमारे जो चंगेज खान है ना, तो यहाँ से मतलब मम्मी की साइड से तो चंगेज खान के लोग डिसेंडेंट्स थे। डिसेंडेंट्स का मतलब होता है कि उन्हीं की फैमिली चलती हुई आ रही है, अ, तो ठीक है, तो उन्हीं की फैमिली चलती हुई आ रही है का क्या मतलब है, यानी कि देखो जैसे हम बोले कि आप आपके पर्टिकुलर, हम बोले आपके नाना का नाम ले, ठीक है, आपके जो नाना है उनका नाम ले कि आप लोग उनके डिसेंडेंट्स हो, तो यानी कि उनकी बेटी या फिर ठीक है उनकी बेटी है, उनका बेटा है, और इस तरीके से उनकी बेटी के बे-, बच्चे हैं और ज़्यादा उनके बेटे के बच्चे हैं, तो वो सारे बच्चे जो हैं वो एक तरह से उन नाना के डिसेंडेंट्स हैं, उनके आगे आने वाली जनरेशन है, ठीक है बच्चों। अ, एक तरह से अगर हम डिसेंडेंट्स की प्रॉपर डेफिनेशन की बात करें तो देखिए मैं बताती हूँ आपको, कंफ्यूज नहीं होना, ठीक है, बाद में मत बोलना कि मैम ये डिसेंडेंट्स क्या होता है, मुझे पता है। और साथ ही में अगर कोई भी डाउट्स आ रहे हैं तो आप लोग कमेंट्स में, अ, क्या करेंगे, लिखते रहिए, ठीक है। चलो, तो डिसेंडेंट्स के मीनिंग की जब हम लोग बात करते हैं तो एक तरह से हमको पता चलता है कि a person who belongs, okay, belongs to same family as somebody who lived a long time ago. ठीक है बच्चों, तो एक ऐसा इंसान जो एक ऐसी फैमिली को बिलोंग करता है जो फैमिली बहुत समय पहले रही थी, तो उसी के आ, आगे आने वाली जनरेशन जो है तो वही उसके डिसेंडेंट्स हो जाएंगे। तो बच्चों चंगेज खान के डिसेंडेंट्स थे अपनी मम्मी की साइड से, और फादर साइड की अगर बात करें तो वहां से ये लोग successor, they were the successors of Timur, Timur के सक्सेसर्स थे, the ruler of Iran, Iraq, modern day Turkey. तो बच्चों देखो चंगेज खान में कोई कम नहीं है, वो भी जो है राज किया करते थे चाइना और सेंट्रल एशिया के कुछ हिस्सों पर, और जो टिमुर है वो भी कुछ कम नहीं है, वो जो है ईरान, इराक और जो आज टर्की है उस जगह पर राज किया करते थे। तो दोनों ही साइड से पावरफुल रूलर्स के डिसेंडेंट्स हैं हमारे मुगल्स, और मुगल्स भी कम नहीं है बच्चों, मुगल्स भी बहुत ज़्यादा पॉपुलर रूलर्स हैं जो बहुत बड़े एरिया पर राज किया करते थे, तो उनको कम मत समझना, ठीक है। अब यहाँ पर ज़रा एक बात आएगी, कौन सी बात आएगी मैम, बताती हूँ बताती हूँ। देखो अच्छा पहले एक चीज़ आप लोगों ने नोटिस करी है, कौन सी चीज़ है ना, सोच रहे होगे कौन सी चीज़ की मैं बात कर रही हूँ। तो बच्चों देखिए ये दो पिक्चर्स देख रहे हो आप लोग, तो ये दो पिक्चर्स पता है किसकी हैं? ये बच्चों मेरे रिश्तेदार नहीं हैं, ये मुगल्स के रिश्तेदार हैं। तो ये जो ऊपर वाली इमेज है ना, ये है हमारे चंगेज खान, और ये नीचे वाली इमेज हमारे हैं टिमुर, ठीक है। तो चलिए अभी जो है देखते हैं कि क्या आगे मैं बात कर रही हूँ। देखो यहाँ पे देखिए, The Mughals did not like to be called Mughal और मंगोल। तो बच्चों यहाँ पर आप देख सकते हो कि मुगल्स जो है अपनी मदर साइड से किसके डिसेंडेंट्स थे? चंगेज खान के, जो कि क्या थे? मंगोल रूलर। इस वजह से क्योंकि वो मंगोल रूलर थे तो अभी मुगल्स अगर अपनी मम्मी की साइड का नाम अडॉप्ट कर लेते तो उनको मंगोल या मुगल बुलाया जाता, एंड जो कि असलियत में है। लेकिन बच्चों इनको नहीं पसंद आती थी ये बात। अब आप सोच रहे हो कि क्यों, वाई, है ना, कि क्यों नहीं पसंद आती थी। अब ये तो वही बात हो गई कि हमको ना अपना कोई नाम है जो हमारा रख दिया गया है, पर हमको वो नाम बिल्कुल पसंद नहीं आ रहा है, लेकिन अब हम क्या करें, नाम तो रख दिया है, ठीक है। तो बच्चों ऐसा इसलिए था क्योंकि जो हमारे कौन थे पता है, मदर साइड से कौन थे हमारे? चंगेज खान थे बच्चों। अच्छा चंगेज खान जो थे ना वो इनकी मदर साइड के थे और ये इन्हीं के डिसेंडेंट्स हुआ करते थे हमारे मुगल्स। और चंगेज खान क्या थे? चंगेज खान एक मंगोल रूलर थे। तो बच्चों ये एक मंगोल रूलर थे चंगेज खान हमारे। अब देखिए हमारे मुगल्स को ये जो नाम था पर्टिकुलरली चंगेज खान और इनका नाम मंगोल रूलर थे, तो मंगोल से जो जुड़ा हुआ नाम था मंगोल या मुगल्स, ये बिल्कुल पसंद नहीं था। तो आप सोचोगे कि क्यों पसंद नहीं था, क्या आप लोगों के मन में कोई रीज़न आ रहा है उनको मुगल नाम से क्यों एलर्जी थी, क्यों इरिटेशन थी? तो बच्चों ऐसा इसलिए था क्योंकि चंगेज़ खान ना हमारे कुछ इतने अच्छे आदमी नहीं थे, इतने भले इंसान नहीं थे। जो चंगेज़ खान थे ना, इनका नाम जुड़ा हुआ था बहुत से हजारों लोगों के हम्म, किसके साथ, मैसेकर के साथ। तो बच्चों हमारे चंगेज़ खान ने बहुत से लोगों को मारा था, बहुत तादाद में लोगों को मारा था, बहुत लोगों का खून किया था। इस वजह से बच्चों हमारे मुगल्स को ये नाम बिल्कुल पसंद नहीं था। बट अब क्या ही कर सकते हैं, बुलाते तो उनको यही थे, मुगल ही बुलाते थे, तो कुछ नहीं कर सकते। लेकिन बच्चों देखो, एक तो ये रीज़न था, ठीक है, एक तो ये रीज़न था कि क्या जो चंगेज़ खान का नाम था, जो कि जिनके वो डिसेंडेंट्स हुआ करते थे अपनी मम्मी की साइड से, चंगेज़ खान एक मंगोल रूलर थे, ठीक है, इन्हीं से ही डराइव होकर मंगोल या मुगल इनका नाम पड़ा था। बट इनको ये नाम बिल्कुल पसंद नहीं था क्योंकि चंगेज़ खान के साथ जो है यादें जुड़ी थी मैसेकर की। चंगेज़ खान ने जो है बहुत लोगों को मार गिराया था, ठीक है बच्चों। साथ ही में एक और चीज़ है कि उज़बेक्स, उज़बेक्स ये कौन है भाई? उज़बेक्स है हमारे विलन, ठीक है बच्चों, विलन। तो ये जो है ना, ये उज़बेक्स थे मंगोल कंपेटिटर्स। तो मंगोल के अगेंस्ट जो एक तरह से जो उनके बिल्कुल राइवल्स थे, जो उनके दुश्मन हुआ करते थे, वो थे उज़बेक्स। तो उसके साथ भी ये नाम जुड़ा हुआ था और साथ ही मैसेकर के साथ भी ये नाम जुड़ा हुआ था। तो दो दो चीजें थी इस नाम को हेट करने की, ठीक है, बात समझ में आ गई है। चलिए, लेकिन वहीं पर हम देखते हैं कि on the other hand the Mughals were proud of their Timurid ancestry. तो बच्चों इनको जो है ना तिमुर कि ये डिसेंडेंट्स थे, उनके सक्सेसर्स थे ये अपने फादर्स साइड से। तो इनको जो अपने पापा की साइड का ये था ना, मतलब ये जो पूरी फैमिली थी, ये उस चीज़ पे बहुत ज़्यादा प्राउड फील करते थे, ठीक है, बहुत गर्व करते थे। अब ऐसा क्यों है भाई, एक तरफ तुम कह रहे हो कि मैं मम्मी की साइड का जो नाम है ना उसको हेट करता हूँ, लेकिन एक दूसरी ही तरफ ऐसा बोल रहे हो कि पापा की साइड का जो तिमुर, तिमुरिड एंसेस्ट्री है ना हमारी, ये तो बहुत बढ़िया है, ऐसा क्यों बोल रहे हैं हम? ठीक है बच्चों, अब देखिए ऐसा हम लोग इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि हमारे जो तिमुर थे बच्चों, ठीक है, उन्होंने कैप्चर करा था दिल्ली को 1398 में। तो ये एक रीज़न था, उसके साथ बहुत से रीजंस थे कि हमारे तिमुरिद एंसेस्ट्री को पसंद करने के लिए। तो हमारा एक तरह से देखो, इनके जो ग्रेट एंसेस्टर थे उन्होंने क्या करा था, their ग्रेट एंसेस्टर, पूर्वज की बात हो रही है बच्चों। कैप्चर्ड दिल्ली कब? इन 1398। 1398 के अंदर इन लोगों ने दिल्ली को भी कैप्चर करा था। तो भाई ये भी एक तरह से बहुत ही गर्व की बात है, है ना बच्चों। अब देखो साथ ही में ये एक तरह से अपनी इस जीनियोलॉजी को, इस पूरी पर्टिकुलर फैमिली को तिमुर के साथ ये ना रिलेट होने में बहुत ज़्यादा खुश होते थे। ठीक है बच्चों, उस साइड की फैमिली के साथ ये रिलेट होने में बहुत ज़्यादा गर्व महसूस करते थे, इनको बहुत ज़्यादा गर्व था। और ये बहुत एविडेंट चीज़ है, मतलब मुगल्स ने हमको ये चीज़ नहीं बताई है, बट ऐसा हमको साफ-साफ जब हमारे हिस्टोरियंस देखते हैं ना इस टाइम पीरियड को, तो उनको साफ-साफ पता चल जाता है। अब ऐसा क्या है जिसकी वजह से उनको साफ-साफ पता चल जाता है। ठीक है बच्चों, देखिए तो ये जो है ना अपनी इस जीनियोलॉजी को, अपनी इस फैमिली को पिक्टोरियली रिप्रेजेंट किया करते थे, तो इमेजेस के थ्रू रिप्रेजेंट किया करते थे। अभी आप देख रहे हो यहाँ पर एक इमेज है, कौन सी इमेज की बात कर रहे हैं हम? देखिए ये जो इमेज बनी हुई है जिसमें सब ऐसे मुगल्स, अ, जो हैं अपनी पोशाक में बैठे हुए हैं। और बच्चों इस इमेज के अंदर हम देख सकते हैं कि, अ, ये एक मिनिएचर पेंटिंग है तिमुर की और उनके डिसेंडेंट्स और मुगल एम्परर्स की। तो तिमुर जो है बच्चों की सेंटर में जो फिगर बैठी है ना, ये, ये, ये हमारे तिमुर हैं। ठीक है बच्चों, तिमुर हैं ये। एंड हम्म, उनके राइट में उनके बेटे हैं मीरन शाह, एंड उसके बाद अबू सईद जो कि बाबर के दादाजी थे। एंड उसी के बाद हम देख रहे हैं बच्चों लेफ्ट में तिमुर के बैठे हैं सुल्तान मोहम्मद मिर्जा, और ये भी बाबर के ग्रेट ग्रैंडफादर थे। और बच्चों उसके बाद उमर शेख जो कि बाबर के फादर थे। Mughal emperors Babur, Akbar, Shahjahan, third, fourth, fifth individuals हैं तिमुर के राइट पे, एंड उनके लेफ्ट पे उसी सेम ऑर्डर में हुमायूं, जहांगीर और औरंगजेब। तो पूरी की पूरी हमारी मुगल फैमिली बैठी हुई है इस पिक्चर के अंदर। और बच्चों ये पिक्चर इन्होंने इसलिए बनवाई है क्योंकि ये लोग बहुत ज़्यादा गर्व महसूस करते थे कि ये लोग तिमुर से एसोसिएटेड हैं किसी ना किसी तरह से, तो ये इनके लिए बहुत ही गर्व की बात हुआ करती थी। तो आप लोगों के को ऐसा नहीं लग रहा होगा कि भाई क्यों गर्व की बात है, लेकिन उनके लिए हुआ करती थी। ठीक है, उनको तिमुर बहुत ज़्यादा पसंद हुआ करते थे। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पे हमको ये बात तो समझ में आ गई है। चलिए तो अभी ये बात तो क्लियर है। अभी हम लोग क्या करेंगे, अभी हम लोग आगे चलेंगे और यहाँ पर देखते हैं कि क्या हो गया है। हमारा क्विज टाइम हो गया है बच्चों, और अब आप लोगों को मिलेंगे थर्टी थर्टी सेकेंड्स। I hope आप लोगों को ये बात तो पता है, और आपको फटाफट से अपने क्वेश्चंस को क्या करना है, जल्दी जल्दी से अटेम्प्ट करना है। चलिए, तो हमारा एक ही क्विज है बच्चों आज की क्लास में, जल्दी से इस क्विज को जो है अटेम्प्ट कर लेते हैं। और यहाँ पर क्वेश्चन आ गया है चंगेज खान, चंगेज खान के ऊपर क्वेश्चन है, ये कौन सी ट्राइब के रूलर हुआ करते थे भाई? तो कौन सी ट्राइब के रूलर हुआ करते थे, फटाफट से बता दो, जल्दी से बता देना, ठीक है, जल्दी जल्दी बच्चों फटाफट, यहाँ पर देर नहीं लगानी है, जल्दी से बता दीजिए। बहुत ही सिंपल क्विज है। चलो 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 जल्दी जल्दी, यहाँ पर फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे ना बच्चों, जल्दी कीजिए। चलिए ओके ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, The name of residence of Mughal emperors in Delhi was. तो बच्चों दिल्ली के अंदर हमारे मुगल एम्परर्स कौन सी जगह पर रहते थे? तो जल्दी से उस जगह का नाम बता दीजिए, क्या नाम था? The Red Fort, the Old Fort, the Siri Fort या फिर नन ऑफ these. फटाफट चलो चलो भाई, बता दिया है सभी ने, जल्दी से। चलिए तो बच्चों फटाफट से डिस्कस कर लेते हैं। तो हमारे मुगल एम्परर्स रहा करते थे, रिसाइड किया करते थे in their residence the Red Fort, ठीक है बच्चों। और पिछले क्वेश्चन में पूछा गया है जो चंगेज खान है वो कौन से ट्राइब के रूलर हुआ करते थे, महाराजा हुआ करते थे, तो ये थे हमारे मंगोल ट्राइब के रूलर, ठीक है बच्चों। सभी को बात समझ में आ गई है। तो हमारे दोनों ही क्वेश्चंस हम लोगों ने अटेम्प्ट कर लिए हैं। और बच्चों अब आज की क्लास में हमने जो है इंट्रोडक्शन वाला जो पार्ट था, हमने देखा कि किस तरीके से मुगल रूलर्स एक ऐसी लेगेसी छोड़कर गए हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत महत्वपूर्ण रूलर्स हैं हमारे मुगल्स, तो इनके बारे में पढ़ना इस वजह से बच्चों ज़रूरी है, ठीक है। तो इस वजह से हम इनको हिस्ट्री में इंक्लूड कर रहे हैं, उनको पढ़ रहे हैं इतनी ज़्यादा डिटेल के अंदर। हमने देखा कुछ कुछ हमारे मुगल एम्परर्स के नाम जो है उनकी भी बात करी है। और साथ ही में बच्चों हमने देखा कि हमारे मुगल्स जो थे वो आखिरकार थे कौन, उनकी मदर साइड से वो किसके डिसेंडेंट्स थे, फादर साइड से किसके डिसेंडेंट्स थे, ये सारी बात हमने कर ली है। टिमुरिद एंसेस्ट्री को वो बहुत ज़्यादा तवज्जो देते थे, बहुत ज़्यादा गर्व महसूस करते थे उस पर। लेकिन अगर हम वहीं पर बात करें उनके मंगोल नाम की, तो वहाँ पर वो लोग इतने ज़्यादा खुश होते नहीं थे, ठीक है। तो ये सारी बातें हमने कर ली है, उनके पीछे जो कारण है उनको भी समझ लिया है। अगर कोई भी डाउट है तो आप लोग मुझे जो है कमेंट्स के अंदर लिख कर बता देंगे। और हमारी नेक्स्ट क्लास बच्चों होने वाली है मिलिट्री कैंपेन्स, ट्रेडिशंस और succession, relations with other rulers के ऊपर। तो ये सारी क्या बातें हैं मैं आपको नेक्स्ट क्लास में बताऊंगी। और बच्चों देखिए क्लास सेवेंथ का जो मॉर्निंग बैच है English Medium का, मंडे टू सैटरडे चलता है बच्चों, तो हफ्ते के छः दिन आप लोगों की क्लासेस सुबह सबसे पहले उठते ही नौ बजे होती है Social Science, दस बजे मैथ्स और ग्यारह बजे साइंस की क्लास। तो बच्चों इन क्लासेस को टाइमली अटेंड किया करो, ठीक है। मिलते हैं अपनी अगली क्लास में, तब तक के लिए टेक केयर एंड सभी को बाय।